Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं राजस्थान के आभूषण, ठीक है। तो जिसमें आज हम बात करेंगे नारी के आभूषण के बारे में और नेक्स्ट वीडियो जो है वो हम पुरुषों की जो पोशाक है उसके बारे में बात करेंगे। तो उससे पहले जो कल का वीडियो था जिसमें हमने राजस्थान के प्रमुख नृत्यों के बारे में बात की थी, तो उसमें एक नृत्य था तेरह ताली नृत्य, ठीक है। तो उसमें जो प्रमुख नृत्यांगना थी वो कौन थी? मांगीबाई, जिसको मैंने आपको गलती से वहां पर लिखवा दिया था फलकूबाई, ठीक है। तो वो चीज आपको याद रखनी है, फलकूबाई नहीं है, तेरह ताली की प्रमुख नृत्यांगना है मांगीबाई और चरी नृत्य की प्रमुख नृत्यांगना है फलकूबाई, ठीक है। तो आप इसको करेक्ट कर लेना क्योंकि गलती तो मेरी ही थी, लेकिन आप यहाँ पर इसको सही कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं राजस्थान प्रदेश के नारी के आभूषण। तो इनको हम बहुत ही अच्छे तरीके से और देखकर सर से लेकर पैर तक एक एक चीज को देखेंगे कि कौन-कौन से आभूषण जो है वो कहाँ पर पहने जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ। चलिए, तो यहाँ पर आपको देखने में थोड़ी आसानी होगी। सबसे पहले हम सर की बात करेंगे कि सर पे कौन-कौन सा आभूषण पहना जाता है। तो देखिए, छेला, टीड़ी भलको, मेमंद, सांकली, राखड़ी बोरलो, सीस फूल, टीका, मांग, कुमकुम, बिंदी, तिलक, ये सभी कहाँ पहने जा रहे हैं? सर पर पहने जाने वाला आभूषण है, जिसमें सीस फूल, टीका, मांग, कुमकुम, बिंदी, तिलक, ये आपको याद ही रहते हैं सर पर पहना जाने वाला। याद रखने वाले कौन से हैं? राखड़ी, बोरलो, सांकली, मेमंद, टीडी भलको और छेला, ठीक है। ये सब सर पर पहनने जाने वाले आभूषण हैं। तो मेरे साथ आप दोबारा से इनको याद करिए और मेरे साथ बोलिए कि कुमकुम, बिंदी, तिलक, सीसफुल, टीका, मांग, ठीक है, ये याद हो गया। नेक्स्ट, राखड़ी, बोरलो, सांकली, मेमंद, टीडी भलको, छेला। राखड़ी, बोरलो, सांकली, मेमंद, टीडी भलको, छेला। तो ये सब सर के आभूषण हो गए। चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे कान के आभूषण। कर्णफूल, मुरलिया, झूमर, टॉप्स, ये कान में पहना जाने वाला आभूषण है। कर्णफूल, सुरलिया, झूमर, टॉप्स, ठीक है। और इसके बाद नीचे है बलनी। नेक्स्ट नीचे देखिए ओगनिया, टोटी, झुमका, बाली। अब यहाँ पर आपको कर्ण फूल याद रहता है, कर्ण यानी कानों में पहनने वाला फूल, झूमर और टॉप्स ये भी आपको याद है, बाली झुमका ये भी याद है आपको। यहाँ याद कौन सा करना है, तो जो याद है आपको उनको तो आप साइड में रखिए और जो नहीं याद है उनको याद करने की कोशिश करें। कानों में पहना जाने वाला सुरलिया, बलनी, ओंगनिया, टोटी, बाली। सुरलिया, बलनी, ओगनिया, टोटी, बाली, ठीक है। चलिए एक साथ इनको बोलिए, कर्णफूल, सुरलिया, झूमर, टॉप्स, बलनी, ओंगनिया, टोटी, झुमका, बाली। कर्णफूल, सुरलिया, झूमर, टॉप्स, बलनी, ओंगनिया, टोटी, झुमका, बाली, ठीक है। अब ये आपको याद हो गए होंगे। चलिए आप एक दो बार वीडियो को देखेंगे आपको याद हो जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं नाक में पहना जाने वाला आभूषण। चलिए नाक का देखते हैं। चौप, लूंग, नथनी, कांटा, फीणी, कोकी, खीवड़, नकफूल, वैण, नथ, बिजली और बुलांग, ठीक है। ये कहाँ पर पहना जाने वाला आभूषण है? नाक में पहना जाने वाला आभूषण। चौप, लूंग, नथनी, कांटा, फीड़ी, कोकी, खीवड़, नकफूल, बेंचा, नथ, बिजली और बुलांक, ये नाक में पहना जाने वाला आभूषण है, जिसमें लौंग, नथनी, कांटा ये आपको याद रहते हैं, ठीक है। नथ, बिजली ये भी आपको, नथ यानी कि ना, नाक में पहनी जाती है तो इसलिए ये भी आपको याद रहता है। यहाँ पर याद करने वाला है चौंप, फीड़ी, कोकी, खीवड़, वेण और बुलांक, ठीक है। चलिए नाक में पहना जाने वाला आभूषण हमने देखा। अब हम देखेंगे दांत। दांत में भी आभूषण जो है वो पहना जाता है, यानी दांत में जो जिससे कि दांतों की जो सुंदरता है वो दिखाई दे। तो देखिए रखन, चूप, मैख, धांस, रखन, चूप, मैख, धांस, ये दांतों में पहना जाने वाला आभूषण है। रखन, चूप, अब देखिए दांतों को चुप रखो तो आपको याद हो गया चूप और रखन, ये दो तो आपको याद हो गए। दांतों को चुप रखो, दांतों से रिलेटेड है रखन, चूप। मेख और धांस, ये दोनों आपको याद रखने हैं। रखन, चूप, मेख, धांस, रखन, चूप, मेख, धांस। चलिए अब हम नेक्स्ट बात करेंगे गर्दन में पहने जाने वाले आभूषण, जो कि बहुत ज्यादा होते हैं। ज्यादातर आभूषण जो हैं जिनके नाम आपको याद रखने हैं वो गले से ही संबंधित हैं, ठीक है। चलिए अब हम गले से संबंधित आभूषण जो है वो देखते हैं। यहाँ पर देखिए तुलसी मटरमाला ठुस्सी कहाँ पहना जाता है?
ये गले में पहना जाने वाला आभूषण है, ठीक है? तुलसी, मटरमाला और ठुस्सी, ठीक है? नेक्स्ट देखिए, हार, झालर और हालरो। हार, झालर और हालरो, ये भी गले में पहना जाने वाला आभूषण है। और यहाँ पर देखिए, कंठी, गलपटिया, खुंगाली, जिसे हंसली भी कहते हैं, और मांदलियो, ठीक है, ये भी गले में पहना जाने वाला है। मंगलसूत्र, निबोरी, निमणिया, हमेल, चंपाकली, पंचलड़ी और मंडली, ये सभी जो हैं अभी मैंने आपको बताया, ये सभी गले में पहने जाने वाले आभूषण हैं। चलिए दोबारा से रिपीट कर लेते हैं। कंठी, गलपटिया, खुंगाली, मांदलिया, मंगलसूत्र, निबोरी, निमणिया, हमेल। इसके बाद है तुलसी, मटरमाला, ठुस्सी, हार, झालर, हालरो, ये सभी गले में पहने जाने वाले आभूषण हैं, ठीक है। चलिए तो इनको आप नोट डाउन भी करिए जिससे कि आपको और भी अच्छे से क्लियर हो सके। उसके बाद है बाजूबंद। बाजूबंद में क्या पहना जाता है? बजा, बंजाबटा, बाजूबंद, नवरत्न, भूजबंद, हार पान, चुडली, ठड्डा, अड़त और अंगन, ठीक है। ये सब बाजूबंद, बाजुओं में पहने जाने वाले आभूषण है। बंजाबट्टा, बाजूबंद, नवरत्न, भूजबंद, हार पान, चुडली, टड्डा, अड़त और अंगद, ठीक है। तो ये सभी जो हैं वो बाजू में पहनने जाने वाले आभूषण हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पर, तो बाजूबंद में जो पहने जाते हैं बाजू में वो आभूषण है। अब हम देखेंगे जो बाजू होती है जिसमें यहाँ पर चूड़ी पहनी जाती है, ठीक है, हथेली के ऊपर, वहां पर पहने जाने वाला आभूषण, हाँ यानी हाथ में पहना जाने वाला आभूषण वो कौन सा है? गोखरू, कंगन, चूड़ा, बंगड़ी, चूड़ियां, पूंचिया, छेलकड़ी और पछेली, ठीक है। ये यहाँ बाजू में पहना जाने वाला, हाथ में पहना जाने वाला आभूषण है, ठीक है। बाजू में पहना जाने वाला आभूषण हमने देखा था बंजावटा, बाजूबंद, नवरत्न, भुजबंद, हारपान, चुडली, टड्डा, अड़त और अंगद। और हाथ में पहना जाने वाला गोखरू, कंगन, चूड़ा, बंगड़ी, चूड़ियां, पूंचिया, छैलकड़ी और पछेली, ठीक है। जिसमें कंगन, चूड़ा, बंगड़ी, चूड़िया ये तो आपको याद रहते हैं, याद रखना है। गोखरू, पूंचिया, छैलकड़ी और पछेली ये भी हाथ में पहना जाने वाला आभूषण है। तो बाजू में और हाथ में पहना जाने वाला ये भी आभूषण जो है वो अलग हैं, इनको आप एक साथ नहीं मिलाएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम, जो हथेली है उसके बैक साइड में जो पहनते हैं वो पहनते हैं हथफूल और उंगलियों में पहना जाने वाला बीठी, मुंदड़ी, अंगूठी, पवित्री और पट्टा बीटो, ये उंगलियों में पहना जाने वाला आभूषण है। कौन सा? बीठी, मुंदड़ी, अंगूठी, पवित्री और पट्टा टिम्वी, पट, पट्टा वीटो, ठीक है। वीठी, मुंदड़ी, अंगूठी, पवित्री और पट्टा वीटो, ठीक। इसके अलावा छल्ला और अंगूठी ये भी यहाँ पर पहना जाता है, ठीक है। छल्ला और अंगूठी या अरसी ये भी कहाँ पहना जाता है? अंगुलियों में पहना जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं कमर के आभूषण। कमर में देखिए कणकती, कंदोर, जंजीर, कर्णधनी, तगड़ी, मेरवल्ला, कर्णदौरा और कर्णगायली, ये सभी कमर में पहने जाने वाले आभूषण हैं, ठीक है। यहाँ पर कमर में पहने जाने वाले आभूषण कंदौरा, कंदौरी, कर्णधनी, कणकती, कंडोरू, तगड़ी, जंजीर और इसके अलावा सटका और सटकी भी पहना जाता है, ठीक है। कमर में कणकती, कंडोर, जंजीर, करदनी, तगड़ी, मेरवला, कर्णदौरा और कर्णगायली। इसके अलावा मैंने आपको बताया सटका और सटकी, ये भी कमर में पहना जाने वाला आभूषण है। चलिए अब हम पैरों की बात करेंगे, पैरों में पहना जाने वाला आभूषण। तो यहाँ आपको कुछ आभूषण जो है वो याद रहते हैं, जैसे छड़, झांझर पैरों में पहनी जाती है, कड़ा, पाजेब, पायल ये पैरों में पहनी जाती है, घुंघरू पैरों में पहना जा रहा है, ठीक है। अब याद करने वाला कौन कौन सा है, आपको उस पर ध्यान देना है। गौर, पंजा, पगवान, फौलरी, गुठलो। गौर, पंजा, पागवान, फौलरी, गुठलो, ये पैरों में पहना जाने वाला आभूषण है। और छड़, झांझर, कड़ा, पाजेब, पायल, बिछिया, ये सब पैरों में पहना जाता है और जो कि आपको याद रहते हैं। जो याद नहीं रहते हैं उन पर आपको ज्यादा ध्यान देना है। पैरों में पहना जाने वाला आभूषण छड़, झांझर, पंजा, पगवान, फौलरी, गुठलो और गौर, ठीक है। तो इस तरीके से आज हमने बात की नारी के आभूषण के बारे में। तो आज आपको ये सभी समझ में आया होगा। इनको आप नोट करिए, ट्रिक बना सकते हैं तो ट्रिक भी बनाकर याद करिए, लेकिन इन्हीं में से आपका एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो पूछा जाएगा। और आज हमने नारी के आभूषण के बारे में बात की, कल हम बात करेंगे पुरुषों के वस्त्र के बारे में, ठीक है। इस तरीके से आपकी जो यूनिट टेन है वो कंप्लीट हो जाएगी। जैसे ही होती है वैसे ही आपका टेस्ट जो है वो ले लिया जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.